तो सबसे पहले मेरे सभी सगाजनों को मेरा सेवा जोहार, जय सेवा, जय गोंडवाना, जय बड़ा देव। मेरा नाम है भरत पंद्राम और आप देख रहे हैं हमारे YouTube channel Bharat Pandram official. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं खेरमाता, खेरोदाई या शीतला दाई कौन है। खेरमाता, खेरमाई यानी कि ग्राम समुदाय की माता। प्राचीन गोंडवाना इतिहास में सबसे प्रथम आदिम मानव समुदाय ने धीरे धीरे समूह में रहने का तंत्र विकसित किया, समूह में रहने का महत्व एवं लाभ को जाना और आज भी वह समूह में ही रहना पसंद करता है। आदिम मानव जो आदिम मानव थे, समाज के इन्हीं समूह में रहने के स्थानों को गांव या ग्राम कहा गया है। ग्राम यूं ही नहीं बस गए। गांव को बसाने वाले समुदाय के प्रथम मुखियाओं द्वारा इन गांवों को विधानपूर्वक बसाने के लिए अनेक प्राकृतिक प्रतीक जीवित हैं, जिनकी मान्यताएं आधुनिक काल में भी प्रचलन में हैं। आदिम मानव समुदाय ही नहीं, आधुनिक समाज भी इन प्राचीन विधानों का अनेक एवं परिवर्तित स्वरूपों के अनुसरण करता हुआ दिखाई देता है। गांव को बनाने बसाने के पूर्व वहां की मिट्टी, वायु, जल का परीक्षण, जल एवं कृषि भूमि की उपलब्धता, आवास बनाने हेतु प्राकृतिक संसाधन, पशुओं के लिए आवश्यक चारागाह की उपलब्धता आदि का ध्यान रखा जाता था, ताकि जीवन उपयोगी संसाधनों की आवश्यकता अनुसार सतत पूर्ति हो सके। इन गांवों, स्थानों, घरों को बनाने बसाने के लिए पूर्व पूजा विधानों के कार्यों के किए जाने का मुख्य आधार यही होता है कि वहाँ बसने वाले मानव समुदाय सुख, शांति और समृद्धि पूर्वक जीवन निर्वाह करे। आदिम मानव समुदाय द्वारा ग्राम बसाए जाने के पूर्व भविष्य की परिस्थितियों का आकलन करते हुए वर्तमान ही नहीं अपनी आने वाली पीढ़ी की सुख एवं समृद्धि को ध्यान में रखते हुए प्राकृतिक, आध्यात्मिक और मान्यता अनुसार ग्राम देवी देवताओं की स्थापना की जाती रही है। इन देवी देवताओं की स्थापना ग्राम जीवन की महत्ता, कार्यों की सफलता, प्राकृतिक आपदाओं से ग्राम की सुरक्षा, फसल, पशु, मानव समुदाय व ग्राम की सुरक्षा आदि के उद्देश्य से ग्राम प्रमुखों, परिवारों प्रमुखों के द्वारा उपवास रखकर की जाती है। आदिम समुदाय की प्राचीन सामुदायिक जीवन मातृ प्रधान होने के कारण समूह की प्रथम माता जंगो रायतार दाई, समूह की रक्षा करने वाली माता।
माता कंकालिनी के रूप में मिलती है, जिनकी भावी संसारिक मानव समाज के निर्माण में अहम भूमिका मिलती है। समूहकाल की इन पूर्वज मानव वंश की माताओं की महिमा अपार और अनंत है। इनकी महिमा महिमाओं का बखान करने की शक्ति, क्षमता गोंडवाना संदेश की लेखनी में नहीं है। गोंडवाना के अनेक महान साहित्यकारों ने इन माताओं की जीवन गाथा के बारे में गोंडवाना साहित्य में प्रस्तुत करने का प्रयास किया है, किंतु यहाँ अनादिकाल के परावैज्ञानिक पितृ एवं मातृशक्ति नागा बैगा, नागा बैगिन, धरतीपुत्र भूरा भगत और धरतीपुत्री कोतमा के माता कोतमा के सात पुत्रों और पांच पुत्रियों के द्वारा समाज सेवा की भूमिका के संबंध में यथास्थान समक्ष स्तर से जानकारी रखी जा रही है। इन पांच बहनों में सबसे छोटी बहन अर्थात ग्राम समाज की माता खेरमाई या खेरो माता है। कहा जाता है कि कहीं कहीं खेरमाता को शीतला माता के नाम से भी जाना जाता है कि भूईपुत्र भूरा भगत और भूई भोज की पुत्री माता कोतमा नागा बैगन और नागा बैगा के सात पराक्रमी पुत्रों में से ज्येष्ठ पुत्र मतलब सबसे बड़े पुत्र कुमारा भीमाल पेन हुए। उनमें समाज रच, रचना, सृजन एवं ज्ञान की विलक्षण प्रतिभा, परावैज्ञानिक की प्रतिभा, अनुकूल ताकत मतलब बहुत ही बल था, इसलिए वे हमेशा समाज की भलाई के लिए सृजन एवं परावैज्ञानिक की खोज में ही लगे रहते थे। परावैज्ञानिक होने के कारण वे गांव-गांव जाकर समुदाय समाज की सुख शांति एवं समृद्धि के लिए परावैज्ञानिक का उपयोग कर जिस जिस गांव में जाते थे वहीं देवठाना बना स्थापित किया करते थे। इस सामाजिक कार्य में अतिरुचि एवं उत्साह के कारण वे घर से निकलकर एक गांव से दूसरे गांव, दूसरे गांव से तीसरे गांव और अंत तक वे वापस घर नहीं आए। कुंवारा भीमाल पेन के घर वापस नहीं लौटने पर माता पिता अति चिंतित होकर उनके सभी छह भाइयों को उन्हें ढूंढकर वापस घर लाने के लिए भेज दिए और यह भी आदेश दिया कि जब तक कुंवारा भीमाल पेन ना मिले तब तक कोई घर नहीं आएगा। फिर क्या हुआ, सभी भाइयों ने गोंडवाना भूभाग का गांव-गांव, कोना-कोना ढूंढते रहे। ग्राम समुदाय से उनकी जानकारी मिलती रही, किंतु निश्चित ठौर ठिकाना कोई नहीं बता पाते।
ढूंढते ढूंढते बरसों बीत गए। अंततः कुंवारा भीमाल पेन अपनी विशेषज्ञता के आधार पर ग्राम जनों की सेवा, समर्पण, कर्तव्य परायण व्यक्तित्व एवं समुदाय में अटूट श्रद्धा भक्ति विश्वास के रूप में उन्हें मिला। अपने भाइयों के आगमन का कारण समझने में उन्हें देर नहीं लगी। सभी भाइयों द्वारा माता पिता के संदेश बताकर उन्हें घर वापस चलने का आग्रह किया। कुंवारा भीमाल पेन संदेश सुनकर चिंतित हो उठा। एक तरफ माता पिता का पुत्र स्नेह के लिए डबडबाई आंखें का इंतजार तथा दूसरी ओर ग्रामजनों की सेवा, कर्तव्य परायणता से दूर होने की स्थिति का दुख उन्हें सता रहा था। चिंतित मन कर उन्होंने अपने भाइयों एवं ग्राम समुदाय को प्राकृतिक, आध्यात्मिक, जन्म, मृत्यु, सुख दुख, परिवार, समाज, संस्कृति, समाज सेवा आदि की मानव जीवन में महत्व एवं उपयोगिता के संबंध में उपदेश देते रहे। उनके जीवन उपदेशों और विचारों के सागर में डूबकर भाइयों के सांसारिक मोह माया भी धुल गए और वे भी गांव खूंटों के किनारे में बैठकर अपनी अपनी विशेषज्ञता अनुसार कोयतुरों की विभिन्न प्रकार की सेवा में लग गए और सभी भाई अंततः घर वापस नहीं लौटे। इनमें से एक भाई गांव का ठाकुर देव, एक खीला मुटुआ, एक गांव के मेड़ों का सरहदनार, गांव का रखवाला, पहरा देने वाला, पाट पीड़ा करने वाला, ऐसे बैठ गए। ठीक है, कुंवारा भीमाल पेन आदि जिनकी मान्यता अनुसार आगे उल्लेख किया गया है। कई वर्ष बीत जाने तथा उन छह भाइयों के घर वापस नहीं लौटने पर उनके माता पिता फिर चिंतित होकर सभी बच्चों के बारे में सोचने लगे। उन्हें समझ नहीं आ रहा था कि वे कहाँ निकल गए हैं, अब क्या करें। माता पिता बच्चों की याद में बेचैन हो उठे। उनकी आंखें बार बार निहार रही थीं। उनकी आंखें अपने बच्चों को देखने के लिए तरस गईं। सभी बहनों में उदासी छा गई। फिर क्या हुआ, कई दिन बाद माता पिता ने पुनः निर्णय लिया और अपने पांचों बेटियों को सभी भाइयों को ढूंढने ढूंढ कर लाने का आदेश दिया और यह भी आदेश दिया कि जब तक उनके सभी भाइयों उन्हें नहीं मिल जाते तब तक वे घर वापस ना आए। आदेश का पालन करने के लिए सभी पांचों बहनों उन्हें ढूंढने निकल पड़े। पांचों बहनों पांचों बहनों गांव-गांव खोजते रहे, किंतु उनकी स्थिति का कोई भी अंदाजा नहीं लगा सकता कि कहाँ पर है। महीनों ढूंढने के बाद उन्हें वह मिल गए।
बहनों को भी वही उपदेश मिला जो भाइयों को मिला था। उपदेश पाकर सभी बहनें गांव के विभिन्न खूंटों, ठौर ठानों में स्थित होकर अपनी अपनी विशेषज्ञता अनुसार कोयतुरों की सेवा में लीन हो गए और अंततः घर वापस नहीं लौटे। इन्हीं पांच बहनों में से सबसे छोटी बहन खेरमाई कोयतुरों की सेवा और रक्षा के लिए प्रसिद्ध बहन। खेरमाई कोयतुरों की सेवा और रक्षा के लिए एक प्रसिद्ध प्राप्ति की, जिसके कारण आदिकाल से आज तक आदिवासी समाज या कोयतुर श्रद्धापूर्वक भाव से खेरमाई की पूजा करते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। जय सेवा, जय गोंडवाना, जय बड़ा देव। मिलते हैं अपन अगले वीडियो में।